इस वीडियो में हम class 7 radiance part 2 NCERT English book है class 7 का, और हम जानेंगे इस वीडियो में इसका फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है sympathy और हिंदी में बोलते हैं सहानुभूति, वर्ड और हिंदी अर्थ, उसके बाद प्रश्न उत्तर। ये तीनों चीज़ आपको इस वीडियो में मिलेगा और इस प्रकार से आने वाली सारे वीडियोज़ में मिलेंगे। आपको ऐसे सिखाएंगे कि आप किसी को भी सिखा सकते हैं और आपको यहाँ से कहीं और जाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। तो आप हमारे साथ बने रहिए, लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके क्लास का सभी बुक का सॉल्यूशन इस चैनल पर हो रहा है, प्लेलिस्ट खोजिए और वहाँ पर जाकर के आप सारे वीडियोस को देखिए। देखिए आपका चैप्टर है sympathy, एक पोएम है, लेकिन इस पोएम से पहले एक छोटा सा स्टोरी दिया है उसी से रिलेटेड संबंधित, जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। ध्यान दीजिएगा तो समझिएगा और इंग्लिश सीखिएगा और आपको भी इंग्लिश आसान लगने लगेगा बिल्कुल मेरी तरह, ठीक है। तो चलिए ध्यान देते हैं इंग्लिश पर ताकि आपको भी इंग्लिश आसान लगे। sympathy, sympathy मीन्स होता है सहानुभूति। देखिए इसको बोलते हैं वार्मर। इसमें कुछ बातें दिया रहता है, संक्षिप्त में दिया रहता है, जिसको समझ, जिसका अर्थ बहुत मायने रखता है। देखिए इसको पढ़ेंगे the, the teacher, the teacher will read out the following text to the students and ask the questions that follow. अब इसका अर्थ हम तुरंत बोल देंगे, आप समझिएगा। टीचर मीन्स शिक्षक, रीड आउट मीन्स पढ़ना, फॉलोइंग मतलब नीचे लिखा हुआ निम्नलिखित, टेक्स्ट मतलब ये जो वर्ड है, ये जो अंक हैं, टू द स्टूडेंट्स मीन्स विद्यार्थी, एंड मीन्स और, अस्क मीन्स पूछना, क्वेश्चन मीन्स प्रश्न, फॉलो मतलब नीचे। तो शिक्षक जो है दिए गए टेक्स्ट को, दिए गए शब्द को पढ़िए और विद्यार्थी से नीचे दिए गए कुछ प्रश्न को पूछिए। इसका अर्थ ये होगा। आगे देखते हैं कौन सा स्टोरी है। A thirsty old man is sitting beside the road. देखिए जहाँ पर ये बिंदु आपको दिख रहा होगा, फुल स्टॉप रहे, वहाँ तक ही पढ़ना है, समझना है आपको पढ़ने के लिए भी। A thirsty old man is sitting beside the road. ये मतलब एक, थर्स्टी मीन्स प्यासा, ओल्ड मैन मीन्स बूढ़ा व्यक्ति, सिट मतलब बैठना, बिसाइड मीन्स के बगल, रोड मीन्स सड़क। एक प्यासा बूढ़ा व्यक्ति सड़क के किनारे बैठा हुआ था। He says water water water. Suraj and Ravi are friends. देखिए अब ही मतलब वह से मतलब कहना, वाटर मीन्स पानी, वह बोल रहा था पानी पानी पानी। इसका मतलब ये नहीं कि वह पानी बेच रहा था। यहाँ पर आप चित्र देखकर भी समझ सकते हैं कि बूढ़ा प्यासा व्यक्ति था, थर्स्टी है ना, एक बूढ़ा प्यासा व्यक्ति सड़क के किनारे बैठा था जो पानी के लिए चिल्ला रहा था। आप ऐसे भी सेंटेंस बना सकते हैं, ठीक है। आगे सीखिए, एक ही बार में तो सीखिएगा नहीं, तो धीरे धीरे सीखते हैं, ठीक है। सूरज और रवि, फ्रेंड मतलब होता है दोस्त, दोनों दोस्त थे। They hear the old man's cry, इस तरह से एस रहेगा, इसको एपोस्ट्रोफी एस बोलते हैं, इसका मतलब होता है का।
दे मतलब वे, हियर मतलब सुनना, ओल्ड मीन्स बुजुर्ग या बूढ़े, क्राई मतलब चिल्लाना। वे बूढ़े व्यक्ति का चिल्लाना सुना, आवाज़ सुना। अब देखिए, Suraj ignores it but Ravi stops near the old man. Ignore मतलब अनसुना कर देना। सूरज जो है उस बूढ़े व्यक्ति के बात को इग्नोर अनसुना कर दिया, बट मीन्स लेकिन या परंतु, परंतु रवि स्टॉप मतलब रुकना और नियर मतलब नज़दीक, उस बूढ़े व्यक्ति के नज़दीक रुका। सूरज इस बात को इग्नोर करके आगे चल देता है, लेकिन रवि उसी के नज़दीक रुक जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिएगा, He takes out his water bottle. और वाटर बोतल मतलब पानी का बोतल या डिब्बा, ठीक है। टेक्स आउट मीन्स बाहर निकालना। रवि रुकता है तो रवि अपना वाटर का पानी का डिब्बा बोतल निकालता है। He gives the bottle to the thirsty man. Thirsty man means प्यासा व्यक्ति, गिव मतलब देना, वह बोतल जो है प्यासे व्यक्ति को देता है। The man takes the bottle and drinks water. Take मतलब लेना और ड्रिंक मतलब पीना। आदमी जो है उस बोतल को लेता है और पानी पीता है। ही thanks Ravi, ही मतलब वह, thank mean धन्यवाद और रवि मतलब तो रवि ही होता है, वह रवि का धन्यवाद करता है। अब यहाँ पर आप जैसे शुरू में बोला गया था कुछ प्रश्न है तो यहाँ पर है, आप इसका जवाब ढूंढिएगा, ठीक है। Why does Ravi stop near the thirsty man? Stop means रुकना, नियर मीन्स नज़दीक, थर्स्टी मैन मीन्स प्यासा व्यक्ति, आप इधर पढ़ चुके हैं। वाई मीन्स क्यों, रवि क्यों उस बुजुर्ग व्यक्ति के पास रुका। अब बताइए रवि क्यों रुका? क्योंकि रवि को उस व्यक्ति के प्रति दया आ गया, इसीलिए तो वह रुका, ठीक है। दूसरा प्रश्न आप सोचिएगा, आंसर वैसे हम दे देंगे। दूसरा प्रश्न है why does the man thank Ravi? आदमी जो है रवि का धन्यवाद क्यों किया? Thank मतलब रवि और thank मतलब धन्यवाद। रवि को thank you क्यों बोला? क्योंकि आदमी का हेल्प रवि किया था, because Ravi helps the old man, Ravi का मदद किया था, इसीलिए रवि जो है उस बूढ़े व्यक्ति का मदद किया था, इसीलिए thank बोला। डू यू, तीसरा प्रश्न है, do you ever feel sorry for a person in grief? Grief means कष्ट, पर्सन मीन्स लोग, सॉरी मीन्स माफ़ी मांगना, फील मतलब महसूस करना, एवर मीन्स कभी। क्या आपने कभी किसी व्यक्ति को कष्ट में देखकर आप खुद दुखी महसूस करते हैं? तो बिल्कुल आप में अगर सहानुभूति होगा तो आप जरूर करते होइए। आते हैं आपके चैप्टर में, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। एक तरह से समझ लीजिए क्लास में पढ़ रहे हैं और घंटी यहाँ पर हो रही है, तो इस प्रकार से आप सीखिएगा भी। अगर ऐसे आप पढ़िएगा तब नहीं सीखिएगा, आराम से कॉपी कलम लेकर ध्यान से पढ़िए। I lay in sorrow, lay means पड़ा रहना, मैं दुख में, सोरो मीन्स दुख, नीचे वर्ड दिया गया है और फिर भी हम बता देते हैं, मैं दुख में पड़ा था। डीप डिस्ट्रेस्ड, डीप मतलब गहरा, डिस्ट्रेस्ड, डिस्ट्रेस्ड मतलब होता है दुखी, मैं गहरे दुख में पड़ा था, मैं दुख में पड़ा था, मैं गहरे दुख में पड़ा था। ले मतलब पड़े रहना, अगर आपको कष्ट है शरीर में तो आप सोए हुए बिछावन पर पड़े रहिएगा। My grief a proud man heard, grief मतलब कष्ट, प्राउड मैन मीन्स घमंडी आदमी, हियर्ड मीन्स सुनना, मेरे कष्ट को एक घमंडी व्यक्ति ने सुना, मेरे दुख को।
His looks were cold, he gave me gold. Looks मतलब दिखना, वह कोल्ड मतलब ठंडा, वह शांत स्वभाव का दिख रहा था। गैव मतलब देना, गोल्ड मीन्स सोना। उसने मुझसे सोना दिया। कौन सा? सोने वाला सोना नहीं, एक गहना होता है गोल्ड सोना। But not a kindly word, but means लेकिन या परंतु, नॉट मतलब नहीं, काइंड मतलब दयालु, वर्ड मीन्स शब्द, परंतु एक भी दया का शब्द नहीं बोला। अब पूरे का हम अर्थ बता देते हैं आपको। मैं दुख में पड़ा था, गहरे दुख में। मेरे कष्ट को एक घमंडी व्यक्ति ने सुना। वह देखने में बिल्कुल शांत स्वभाव का था। उसने मुझे सोना दिया, परंतु एक भी दया का शब्द नहीं बोला। दया का शब्द मतलब ये आप ठीक हो जाइएगा, आप रेस्ट कीजिए, आप ये होता है ना कुछ, तो उस टाइप का। माई सोरो पास्ट, अब लेखक कहते हैं सोरो मतलब कष्ट, दुख, पास्ट मतलब गुजर गया, मेरा दुख बीत गया। सब दिन तो दुख रहता नहीं है, दुख दो दिन का रहता है, खत्म। I paid him back the gold he gave to me. Paid मतलब चुकाना, बैक मतलब वापस, गोल्ड मतलब सोना, गैव मतलब दिया, ठीक है। आई पेड हिम बैक, मैंने उसे वापस दे दिया। क्या? The gold he gave to me, जो सोना उसने मुझे दिया था। अब कवि कहते हैं मेरा दुख खत्म हुआ, मैं ठीक हो गया, और उसका जो सोना मैंने लिया था उसे मैंने वापस कर दिया। Then stood erect and spake my thanks, और सीधा तनकर खड़ा हो गया और मैंने उसका धन्यवाद किया। मैंने उसका इरेक्ट मतलब सीधा तनकर खड़ा होना, स्टूड मतलब बैठल रहना, एंड स्पेक मतलब बोलना, माय मतलब मेरे, थैंक्स मतलब धन्यवाद, और सीधा तनकर खड़ा होकर मैंने उसे धन्यवाद बोला। And blessed his charity, charity मतलब दान, ब्लेस्ड मतलब आशीर्वाद देना, और मैंने भी उसके दान को, उसके दान के लिए उसे आशीर्वाद दिया। जो सोना देकर हेल्प किया था इसके लिए उसे आशीर्वाद दिया। अब ये चीज़ें खत्म हुई, फिर से समझिए, दो लाइन फिर से है। I lay in want in grief and pain, अब कभी फिर से बीमार पड़ते हैं और इस बार उन्हें आवश्यकता, आवश्यकता है किसी चीज़ की। इन ग्रीफ कष्ट में, एंड पेन और दर्द में, बीमार पड़ते हैं तो कष्ट और दर्द दोनों होता है, ठीक है। तो कष्ट और दर्द में मैं पड़ा था। A poor man passed my way, poor मतलब गरीब आदमी, पुअर मैन पास्ट मतलब गुजरना, वे मतलब रास्ता। एक गरीब आदमी मेरे रास्ते से गुजरा, मैं जहाँ पर पड़ा हुआ था मतलब उसी रास्ते से गरीब व्यक्ति गुजरा। He bound my head, he gave me bread. Bound मतलब बांध देना, माई हेड मतलब मेरे सिर को, गैव मतलब देना, ब्रेड मतलब रोटी। अब देखिए उसने मेरे सिर को बांध दिया क्योंकि सिर में दर्द हो रहा था तो सिर में पट्टी की तरह बांध देना। गैव मतलब ब्रेड, उनसे खाने के लिए उसने मुझे रोटी दिया। He watched me night and day, watched means देखभाल करना, नाइट मतलब रात, डे मतलब दिन। उसने मुझे दिन रात देखभाल किया। गरीब आदमी था, कुछ दिया नहीं, बस सिर बांध दिया, खाने को रोटी दिया और दिन रात उसकी देखभाल की। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट आते हैं, समझिएगा। How shall I pay him back again for all he did to me. अब कवि कहते हैं हाउ मीन्स कैसे, पे मीन्स चुकाना, बैक मीन्स वापस, अगेन मीन्स फिर, फॉर मीन्स के लिए, ऑल मीन्स सभी, मी मीन्स मेरे। तो how shall I pay him back, अब कवि कहते हैं कि अब मैं कैसे उसे वापस चुकाऊं जो कुछ उसने मेरे लिए किया। पहले सोना दिया था एक घमंडी व्यक्ति तो कभी वापस दे दिए, लेकिन ये तो अभी सेवा किए हैं, कुछ दिए नहीं, तो अब कवि कहते हैं अब कैसे चुकाऊं। अब देखिए क्या बात है। ओह gold is great, great मतलब महान, अरे सोना महान है, but greater far is heavenly sympathy. Sympathy मतलब सहानुभूति, हेवनली मतलब सुखद, ग्रेटर मतलब महान, बट मतलब परंतु, परंतु उससे भी महान है सुखद सहानुभूति, क्योंकि अगर आप किसी की मदद करते हैं तो वो वापस कभी कर नहीं सकता, वही होता है सहानुभूति। इसका लेखक है चार्ल्स मैके। चलिए कुछ words हैं यहाँ पर दिए हुए, देख लेते हैं, फिर प्रश्न उत्तर। स्पेक मतलब बोला, सोरो मतलब कष्ट, ग्रीफ मतलब भी कष्ट होता है। आगे देखिए, डिस्ट्रेस्ड मतलब दुखी, इरेक्ट या स्ट्रेथ मतलब सीधा या तनकर, चैरिटी मीन्स दान, वॉच्ड या लुक्ड आफ्टर मीन्स देखभाल करना, पे बैक या रिटर्न मीन्स लौटाना, हेवनली मीन्स सुखद, सिंपैथी मीन्स सहानुभूति। चलिए अब इसका प्रश्न उत्तर हम देख लेते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है who is I in the poem. ये जो आई है ये पोएम में, कविता में कौन है? तो इसका उत्तर होगा द पोइट, कवि जो है आई, उन्हीं को आई द्वारा डिनोट किया गया। दूसरा प्रश्न है who was in sorrow, कौन दुख में था? तो आंसर होगा the poet was in sorrow, कवि जो हैं वो दुख में थे। ठीक है, तीसरा प्रश्न, what did the proud man give to the poet, घमंडी व्यक्ति ने कवि को क्या दिया? The proud man gave gold to the poet, proud man जो है घमंडी व्यक्ति कवि को सोना दिए लेकर। Who bound the head of the poet in hour of sorrow, कष्ट के समय कवि का सिर कौन बांधा? उत्तर होगा a poor man bound the head of the poet, गरीब व्यक्ति ने। पांचवा प्रश्न है which is greater gold और sympathy, कौन महान है सोना और सहानुभूति? तो उत्तर होगा gold is greater than sympathy, sympathy सहानुभूति सोना से महान है।
तो प्रश्न उत्तर हमने समझ लिया। अब यहाँ पर है think and write. Write T for true and F for false statements. Statements means दिए गए यहाँ पर जो सेंटेंस है इसको स्टेटमेंट्स की दिया गया। दिए गए सेंटेंस वाक्य में दिए गए स्टेटमेंट्स में सही और गलत स्टेटमेंट्स को चुनिए। देखिए, the proud man watched the poet day and night. Proud man मतलब घमंडी आदमी, द पोइट मतलब कवि। घमंडी आदमी कवि को दिन रात देखभाल किया, तो ये फॉल्स होगा, गलत होगा, क्योंकि घमंडी आदमी तो सिर्फ गोल्ड दिया था, देखभाल नहीं किया था। The proud man's looks were cold, घमंडी आदमी जो था उसका हाव भाव क्या था, ठंडा था, तो सही बात है, ये बात ठीक है, लुक्स वेयर कोल्ड, ठंडा था। तीसरा है the poet did not return money to the proud man. Poet मतलब कवि, रिटर्न मतलब वापस, मनी मतलब रुपया, प्राउड मतलब घमंडी। क्या कवि घमंडी आदमी का पैसा वापस नहीं किया? ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि पैसा भी नहीं लिया था, सोना था और जो वापस कर दिया था। चलिए आगे आते हैं अगले प्रश्न। आगे आपका है the poor man went away by ignoring the poet. बोल इग्नोरिंग मतलब अनसुना कर देना, वेंट मतलब गया, अवे मतलब दूर। बोल रहा है गरीब व्यक्ति कवि को अनदेखा करके बहुत दूर चला गया। ये बात फॉल्स है क्योंकि गरीब व्यक्ति तो देखभाल किया था कवि का। पांचवा है the poet was unable to pay back the poor man's deeds. Deeds मतलब होता है जो भी पुअर मैन गरीब व्यक्ति, अ, कवि के लिए किए थे, वही बोला अनेबल मतलब असक्षम। बोल रहा क्या कवि जो है मतलब द पोइट, कवि, अ, गरीब व्यक्ति जो कुछ भी कवि के लिए किया था उसे चुकाने में असक्षम था। बात सही है, ट्रू है, क्योंकि जो कुछ भी कवि के लिए उस गरीब व्यक्ति ने किया कवि अब वापस कैसे करेगा। Sympathy can not be paid back. Sympathy सहानुभूति, पेड बैक मतलब वापस चुकाना, सहानुभूति वापस चुकाया नहीं जा सकता। सही बात है, ट्रू होगा। ठीक है, फिर प्रश्न उत्तर आता है answer each of the following questions in one sentence. एक वाक्य में निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। चलिए देते हैं।
तो इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है who did not tell a kind word, कौन एक दयालुता का शब्द नहीं बोला। द प्राउड मैन, आंसर होगा the proud man did not tell a kind word, घमंडी व्यक्ति एक भी दयालुता का शब्द नहीं बोला। दूसरा है what did the poor man give to the poet to eat, खाने के लिए कवि को गरीब व्यक्ति क्या देता है। तो आंसर होगा the poor man gave bread to the poet to eat, रोटी देता है। तीसरा है द पुअर मैन गेव, तीसरा प्रश्न है what did the poor man do for the poet when the poet lay in want and grief. Answer होगा when the poet lay in want and grief the poor man bound his head gave him bread to eat and looked after day and night, दिन रात देखभाल कर।
चलिए हो गया। अब आता है आगे बी दशमलव टू पॉइंट थ्री, यहाँ भी वही है, answer each of the following questions in not more than fifty words. निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर पचास से अधिक शब्दों में नहीं देना है।
अगला आपका है how did the proud man help the poet when he was in deep sorrow, do you like this way of helping a person in need. बोल रहा है घमंडी व्यक्ति किस प्रकार से कवि की मदद करता है जब कवि गहरे दुख में होते हैं, क्या आपको यह तरीका अच्छा लगता है। तो इसका उत्तर होगा the proud man gave gold to the poet when he was in deep distressed but did not say a kind word. I do not like this way of helping a person in need. क्या करता है, सोना देता है लेकर के घमंडी व्यक्ति एक भी दयालुता का शब्द नहीं बोलता। मुझे यह तरीका मदद करने का पसंद नहीं है। दूसरा प्रश्न है sympathy can not be compared with gold, explain. सहानुभूति को सोना से तुलना नहीं किया जा सकता है, ये समझाइए। तो उत्तर होगा gold can be return to the person who pays but sympathy can not be return. Gold is material thing but sympathy is immaterial thing, so sympathy can not be compared with gold. देखिए सोना क्या हुआ, वापस किया जा सकता है, लेकिन sympathy को वापस हम नहीं कर सकते हैं, इसीलिए सोना महान है, गोल्ड महान नहीं है, sympathy महान है। तीसरा है have you ever shown sympathy to anyone, क्या आपने कभी किसी के साथ सहानुभूति दिखाया है? If yes give details, अगर हाँ तो डिटेल्स बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर आप खुद से लिखिए। Thank you. ठीक है, इसका क्योंकि आप दिखाएं तो आप खुद जवाब दीजिए।
तो चलिए हमने इस Chapter में इसका सारा प्रश्न उत्तर, इसका हिंदी अर्थ, वर्ड मीनिंग, मतलब ये फर्स्ट Chapter को पूरी तरीका से समझा, वो भी पंद्रह मिनट के अंदर। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए अगर कोई दिक्कत रह गई हो या आप क्या जानना चाहते हैं, और सब्सक्राइब इसीलिए कीजिए क्योंकि अगले वीडियो दूसरा Chapter का आएगा तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, आप सीखिएगा। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में। शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों के साथ ताकि वो भी सीखें।